Hello everyone. Today we will start the topics land degradation and conservation measures. ठीक है, the we have shared our land with the past generations. ठीक है, ये हमने क्या किया है, अपनी लैंड को पास्ट जनरेशन से लिया है। ठीक है, and will have to do so with the future generation too. और ये हम क्या करेंगे, अपनी फ्यूचर जनरेशन को एज ए गिफ्ट में देंगे। ठीक है, ठीक है, 95% our basic needs food, shelter and clothings are obtained from the land. ठीक है, हमें क्या होता है, 95% जो हमारी ज़रूरत होती है, जैसे खाने की, ठीक है, शेल्टर यानी कि रहने के लिए, क्लॉथिंग यानी कपड़े के लिए, ठीक है, और क्या करते हैं हम इसमें ऑब्टेन करते हैं ज़मीन से। Human activity have not about about degradation of land. ठीक है, ह्यूमन एक्टिविटी के द्वारा क्या हो रहा, डिग्रेडेशन हो रहा, यानी कि डिग्रेडेशन कैसे हो रहा, नेचुरल और ह्यूमन एक्टिविटी कौन कौन सी, जैसे कि हमारी फर्टिलाइजेशंस कर रहे हैं हम, यानी कि हम उसमें क्या कर रहे हैं, अलग अलग प्रकार के फर्टिलाइजर्स यूज़ कर रहे हैं, अलग अलग प्रकार की केमिकल कंपोजिशंस कर रहे हैं, लैंड के ऊपर हम अलग अलग प्रकार के डिस्पोजल छोड़ देते हैं या डिस्पोजल घेर देते हैं। डिस्पोजल क्या, हम डिस्पोजल मीन्स होता है, डिस्पोजल का मीन्स है जो हम पूरी तरह से, जैसे कि हम अपनी शादी ब्याह में अलग अलग प्रकार के डिस्पोजल्स यूज़ करते हैं, जैसे खाना बनाने, खाने खाने के लिए हम डोने वगैरह या फिर पत्तल वगैरह, ठीक है, इनको यूज़ करते हैं। ठीक है, अब क्या इसके बाद है दूसरा है नेचुरल फोर्सेज। और नेचुरल फोर्सेज के द्वारा कैसे लैंड डिग्रेडेशन हो रहा, जैसे कि भूमि के ऊपर कोई तूफान आ गया, तूफान के द्वारा मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान पर उड़ा के ले ले ले, ले जाई गई, या फिर क्या हुआ, फ्लड आ गई, ड्राउट आ गया या सूखा आ गया। ठीक है, फ्लड का मतलब है यानी कि बाढ़ आ गई, तो उसके कारण भी डैमेज ऑफ लैंड यानी कि भूमि की उर्वरकता खत्म हो जाती है। ह्यूमन एक्टिविटी कैसी है, ह्यूमन एक्टिविटी के कारण क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा, यानी कि वनों का कटाव हो रहा। ठीक है, ओवरग्रेजिंग, ओवरग्रेजिंग का मतलब है पशुचारण, यानी कि अलग अलग प्रकार के जब जानवर उस पर चरते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, घास से क्या होती है, भूमि खत्म हो जाती है। Mining and the quarry to the contribute significance in land degradation, और ये कारण है किसका, लैंड डिग्रेडेशन होने का। ठीक है, mining sites are the abandoned after the extraction work is a completely leaving deep scars and trace of overburdening, यानी कि लैंड के ऊपर जब हम माइनिंग करते हैं या खुदाई करते हैं तो उससे भी क्या होता है, बहुत ज़्यादा भूमि पर बहुत ज़्यादा बर्डन पड़ता है, यानी कि भार पड़ता है।
ठीक है, इन स्टेट्स लाइक झारखंड, जैसे झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में और उड़ीसा में डिफोरेस्टेशन क्यों हो रहे? क्योंकि वहाँ पे माइनिंग एक्टिविटी हो रही, क्योंकि जितनी भी माइनिंग एक्टिविटी है जंगलों को काट के ही की जा रही। ठीक है, Madhya Pradesh and Maharashtra overgrazing in the most main part of a regions of land degradation. ठीक है, मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र में क्या हो रहा, वहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या हो रहा, पशुओं को चराने के लिए खेती की जा रही, वो पशुओं को चराया जा रहा घास से। और एक बात बताओ, जब घास पे घास ज़मीन से चली जाएगी तो ज़मीन की एक पकड़ होती है कि वह मिट्टी क्यों कटती है। मिट्टी इसलिए कटती है क्योंकि उस पर कोई पकड़ नहीं रहती और वो वर्षा के पानी को रोकने के लिए वन ही सहायक होते हैं या फिर घास ही सहायक होती है। और जब उस पर से पशु घास को खा के ख़त्म कर देंगे तो क्या होगा, जो पृथ्वी है उसकी जो लैंड है, जो भूमि है, उसकी वे परतें धीरे धीरे क्या होने लगेंगी, वे फटने लगेंगी। ठीक है, ये हम आगे जाके देखेंगे चित्रों के माध्यम से। ठीक है, in the state Punjab, Haryana, western Uttar Pradesh over irrigation is responsible for land degradation. ठीक है, ओवर ओवर इरिगेशंस का मतलब क्या है यहाँ पे? ओवर इरिगेशन का मतलब है जब सिंचाई के ज़्यादा से ज़्यादा साधन यूज़ किए जाते हैं। जब एक बार आपने देखा होगा कि जब ज़मीन के ऊपर ज़्यादा पानी आ जाएगा तो क्या होगा, वो मिट्टी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर फ्लो करके ले जाएगा। ठीक है, इससे बढ़ेगी हमारी सैलिनिटी। सैलिनिटी का मतलब है कि उसके अंदर क्षारीय गुण आ जाएंगे, यानी कि नमकीन हो जाएगी भूमि, क्या हो जाएगी, नमकीन हो जाएगी। अल्कैनिटी का मतलब है कि उसके अंदर एसिडिटी आ जाएगी, यानी कि वे अम्लीय हो जाएगी, यानी कि खट्टास आ जाएगा, जिससे कि क्या होगा, हम उसमें मिट्टी के अंदर अलग अलग प्रकार की फसलें नहीं बो सकते। The mineral processing like grinding, ठीक है, limestones for the cement industry. ठीक है, और क्या है, भूमि को पीस कर, यानी कि ज़मीन को जो पीस कर, मिनरल्स जो को पीस कर, लाइम स्टोन्स को पीस कर, लाइक लाइम स्टोन क्या है, गंधक है या जिंक है, इनको पीस कर क्या बनाया जाता है, सीमेंट इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। या फिर सोप स्टोन, सोप स्टोन्स क्या होते हैं, सोप स्टोन्स होते हैं आपके एक प्रकार का पाउडर होता है ये सफ़ेद कलर का, ठीक है, जो हमारी टॉफ़ियों वगैरह में, क्रेमिक या फिर सोप स्टोन वो होते हैं जो हमारा आपने देखा होगा बिंदी, लिपस्टिक पाउडर्स या वो, हाँ, या पॉन्ड्स की क्रीम्स वगैरह बनाने में, क्रीमिक इंडस्ट्री, यानी कि आपने देखा होगा जितने भी आप कॉस्मेटिक प्रोडक्ट यूज़ करते हो उसमें भी आपकी सोप स्टोन्स यूज होता है। ठीक है, जिसे हम सेल खड़ी वगैरह जैसे भी बोलते हैं। ठीक है, industry generated huge quantity of the dust in the atmosphere. और माइनिंग के द्वारा क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स एटमॉस्फेयर में मिल जाते हैं और जो आदमी के ह्यूमंस लंग्स को प्रभावित करते हैं। ठीक है, ह्यूमंस को प्रभावित करते हैं। एटमॉस्फेयर में क्या हो जाएगा फिर, जब डस्ट पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे, जब माइनिंग करेंगे धुआं उड़ेगा, धूल उड़ेगी, तो क्या होगा, वे डस्ट पार्टिकल एटमॉस्फेयर में आ जाएंगे और उसके कारण क्या होगा, वे पानी में मिलेंगे और मिट्टी में मिलेंगे और जिसके कारण क्या होगा, इन्फ्लुएंस हो जाएंगे आदमी के फेफड़े वगैरह। ठीक है, it regard it retards the process of infiltration of water, और ये पूरी तरह से वाटर के अंदर से नहीं निकलते, यानी कि इसको पूरी तरह से प्योरीफिकेशन नहीं किया जाता। ठीक है, क्योंकि आपने देखा होगा सारी की सारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वे कहाँ लगी हुई है, वे पानी के नदियों के किनारे लगी हुई है, ताकि वहाँ से उन्हें वाटर सप्लाई हो सके और वे भूमि, वे नदियों में ही गंदा पानी छोड़ देते हैं, ठीक है। Soil after settle settles down on the land, ठीक है, और सेटल डाउन करती है ये, ठीक है। In recent year the industrial influence as a waste becomes a major of land, ठीक है। और क्या है, भूमि क्या हो रही, मेजर रिसोर्सेज जो लैंड पे हैं वे कौन से हैं, water pollution in many part of the country, यानी कि हाँ क्या हो रहा, वाटर रिसोर्सेज पूरी तरह से पॉल्यूटेंट होते जा रहे, ठीक है, पॉल्यूटेंट्स का पॉल्यूटेंट उसके अंदर डाले जा रहे, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, जैसे हमने नमामि गंगे एक प्रोजेक्ट्स का नाम सुना होगा, नमामि गंगे हमारे देश के प्रधानमंत्री ने जी ने गंगा को माँ कहा, इससे पहले जितने भी प्रधानमंत्री हुए उन्होंने प्रोजेक्ट कहा था। तो नमामि गंगे क्या है कि भारत की जितनी भी नदी है उसको, यानी कि जो गंगा नदी है वो सबसे बड़ी नदी है और उसे हमें पूरी तरह से संरक्षित करना, ठीक है। They are the many way to solve the problem land degradation, ठीक है। हम लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम अलग अलग तरीके से सोल्व कर सकते हैं, like afforestation and proper of proper management of grazing can the help some extent, ठीक है। और हम क्या कर सकते हैं, ग्रेजिंग को मैनेजमेंट कर सकते हैं, planting shelters belts of plants, plant की शेल्टर बेल्ट्स बना सकते हैं, यानी कि पौधे के लिए एक लाइन या कतार बना सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं ओवर ग्रेजिंग को, स्टेबलाइजेशन ऑफ सैंड ड्यून्स, ठीक है। और ग्रोइंग कर सकते हैं थ्रोनी बसेस को, ठीक है। और क्या है कि जहाँ पर सैंडी सोयल है वहाँ पर, या फिर जहाँ पर रेतीली भूमि है, ठीक है, सैंडी ड्यून्स का मतलब है रेतीली भूमि है, जहाँ पर हम वहाँ पर कांटेदार झाड़ियाँ उगाकर मेथड से चेक कर सकते हैं और अपने लैंड डिग्रेडेशन को एरिड एरिड एरिया में रोक सकते हैं। The proper management of waste of lands, और ये क्या है, प्रॉपर मैनेजमेंट है किस चीज़ का, प्रॉपर का मतलब है उचित, ठीक है, बिल्कुल सही, ठीक है। मैनेजमेंट का मतलब है प्रबंधन, यानी किसी भी चीज़ का उचित तरीके से उसे मैनेज करने की कोशिश करना, कंट्रोल करना माइनिंग एक्टिविटी को, और हम माइनिंग एक्टिविटी को अगर कंट्रोल कर लें तो बहुत अच्छी बात है। Proper proper discharge and disposal of industry the influence the waste and after the treatment can reduce the land and water degradation. अगर हम पूरी तरह से डिस्पोजल या फिर जितने भी हम को कोई भी चीज़, जैसे कि कोई भी बच्चा है उसने सपोज मैगी खाई या कुछ भी खाई, उसने क्या करा, रास्ते में चलते हुए गाड़ी में से कोई कागज़ या कोई भी चीज़ फेंक फेंक दी और वो पन्नी उड़ के खेतों में चली गई। खेतों में जाने के बाद वहाँ पे फसलों को वो क्या करेगी, नुकसान करेगी। क्यों, क्या है, ये एक प्रकार का पॉल्यूटेंट है। पॉल्यूटेंट यानी कि प्रदूषक, यानी कि भूमि को प्रदूषित करने वाले पदार्थ है। और लैंड डिग्रेडेशन के कारण क्या हो रहा, हमारा सुंदरवन का जो एरिया है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहा, जिससे वहाँ पे जंगल्स क्या है या वहाँ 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 की बायोडाइवर्सिटी पूरी तरह से ख़त्म होती जा रही। Soil as a resources, soil किस प्रकार से एक रिसोर्सेज है ये हम देखेंगे इसके अंदर। Soil is the most important renewable resources. Soil क्या है कि नेचुरल रिसोर्सेज है जो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। It is a medium of the plant growth and support the different Different types of living organisms on the earth ठीक है? ये क्या करता है कि ये प्लांट्स की ग्रोथ करने में हमारी सपोर्ट करता है। Different type of living organisms हमारी पृथ्वी पर रहते हैं, ठीक है? The soil is a living system. Soil भी क्या है, एक लिविंग सिस्टम है, क्योंकि उसके अंदर अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधे रहते हैं। It takes the millions year of the from the soil up to a layer centimetre in depth. अगर मैं सोयल की डेफिनेशन कहूँ तो so what is a soil? The soil is a thin layer of earth, ठीक है? Soil is a thin layer of earth, ठीक है? The relief the parents rocks और बेड रॉक्स, ठीक है? इसमें क्या होता है, पेरेंट्स रॉक मिले होते हैं। पेरेंट्स रॉक वे होते हैं जो हमारे पर्वत छोटे छोटे भागों में टूट जाते हैं, ठीक है? जब हमारी चट्टानें थोड़े थोड़े सूर्य के प्रकाश से या फिर बारिशों, बारिश गिरने से या रेनफॉल या प्रिसिपिटेशंस होने से या स्नोफॉल होने से जो मिट्टी कट के बनती है उसको हम पेरेंट्स रॉक्स कहते हैं, ठीक है? फिर climate, vegetations and other forms of life, यानी कि फिर क्या हुआ, क्लाइमेट चेंज हुआ, फिर अलग अलग प्रकार की वेजिटेशन, वेजिटेशन का मतलब है जब भूमि पर अलग अलग प्रकार की पत्तियाँ गिरती हैं या फिर अलग अलग प्रकार के जानवर जानवर वहीं पर मर जाते हैं, तो इसका क्या हुआ कि इस प्रकार से हमारी मिट्टी का निर्माण हुआ। तो आपने देखा होगा कि जब जानवर मर जाते हैं तो उनका नाइट्रोजनीकरण हो जाता है। उनका नाइट्रोजनीकरण क्या मतलब है कि राइजोबियम्स के द्वारा वे खाए जाते हैं जानवर, या फिर बैक्टीरिया के द्वारा उनके शरीर को पूरी तरह से मिट्टी कर दिया जाता है और फिर वायुमंडल से नाइट्रोजन लेके फिर उसको किस में बदल जाता है, नाइट्रेट ऑक्साइड में बदल जाता है, जो पौधों पौधों की उर्वरकता में हमारी सहायता करते हैं। The various force of nature such as the change in the temperature, ठीक है? वेरियस फोर्स क्या है, नेचर के हैं, जैसे कि टेम्परेचर के कारण भी मिट्टी बदलती है, एक्शन ऑफ रनिंग वाटर यानी कि वर्षा के पानी के कारण मिट्टी में चेंज आ जाते हैं, ठीक है? और विंड एंड ग्लेशियर यानी कि हवा के द्वारा भी चेंज आते हैं मिट्टी में, और ग्लेशियर का मतलब है बर्फ़ के गिरने के कारण भी, ठीक है? एक्टिविटी ऑफ द डिकम्पोजर्स, ठीक है? और डिकम्पोजर्स वे होते हैं जैसे राइजोबियम्स, ठीक है? डिकम्पोजर्स वे होते हैं जैसे कि कोई जानवर है, सपोज कोई शेर है, डिकम्पोजर्स का मतलब है जैसे कोई शेर है, शेर मर गया, ठीक है, और उसके ऊपर जो बैक्टीरिया ने उनको खा लिया है और बैक्टीरिया ने खा के उसे मिट्टी में बदल दिया, तो वो क्या कहलाएगा, वो डिकम्पोजर कहलाएँगे। बैक्टीरिया के भैया क्या कहलाएँगे, डिकम्पोजर कहलाएँगे, ठीक है। या राइ राइजोबियम्स के द्वारा जब पेड़ पौधों की पत्तियों को खाकर नाइट्रेट ऑक्साइड में बदला जाता है तो वो राइजोबियम्स भी क्या है हमारा एक प्रकार का डिकम्पोजर्स है। Contribute to the formation of the soil, chemical and organic change which take place in the in the soil, ठीक है, कि ये फॉर्म्स ले लेते हैं किस चीज़ की, ये जब केमिकल्स एंड ऑर्गेनिक चेंज एक स्थान ले लेते हैं किस चीज़ का, soil equally important. Soil also consist organic humus. Humus का मतलब होता है जब पेड़ पौधे की पत्तियाँ गिरती हैं और फिर राइजोबियम्स के द्वारा उनको खा के बनाया जाता है तो वो जो होता है वो ऑर्गेनिक ह्यूमस होता है। ह्यूमस ह्यूमस को हम इस तरह से समझ सकते हैं जैसे हम गोबर की खाद बना लें, <coughs> ठीक है, या केंचुए के द्वारा उस खाद को खा के वो गोबर को खा के खाद के रूप में, कंपोस्ट के रूप में बनाया जाए तो वो ऑर्गेनिक है। एंड इन ऑर्गेनिक्स मटेरियल्स कौन से होते हैं? इन ऑर्गेनिक्स मटेरियल वे होते हैं जो प्रकृति के द्वारा नहीं बनाए जाते, वे हमारे मनुष्य के द्वारा खुद बनाए जाते हैं, उनको हम इनऑर्गेनिक मटेरियल बोलते हैं, जो आदमी के द्वारा खुद बनाए जाते हैं। On the basis of this factor responsible soil formations, colour, thickness, ठीक है। और ये फैक्टर क्या है? सोयल या सोयल फॉर्मेशन का मतलब है मिट्टी की बनावट के लिए जिम्मेदार है, मिट्टी के कलर के लिए जिम्मेदार है और मिट्टी के पतलेपन के लिए यानी कि थिकनेस, थिकनेस, ठीक है, ये जिम्मेदार है, ठीक है। ये क्या है, ये फैक्टर क्या है? इन फैक्टरों के कारण ही मिट्टी का कलर भी बदल जाता है, मिट्टी का टेक्सचर बदल जाता है। टेक्सचर का मतलब होता है कि उसके अंदर अलग-अलग चीज़ होती है। आप तो देखते हो कहीं की मिट्टी काली है, कहीं की मिट्टी गोरी नहीं है, मतलब <laughs> कहीं की मिट्टी काली है, कहीं की मिट्टी रेड है। और रेड क्यों होती है वो? क्योंकि उसमें आयरन की अधिकता है, ठीक है। कहीं की पीली होती है, तो क्या होता है उसका टेक्सचर, यानी कि उसके अंदर जो कलर की वैरायटी होती है, ठीक है। और उसके अंदर अलग-अलग प्रकार के आपको क्या मिलेंगे, मिनरल्स मिलते हैं, तो उसके कारण उसका जो टेक्सचर है, टेक्सचर का मतलब है उसके अंदर छोटी-छोटी रेतीली भूमि भी है, छोटी-छोटी चीज़ें हैं उसके अंदर, ठीक है, इस तरह से समझ सकते हो। एज का मतलब है कि वो कितनी पुरानी मिट्टी है। जैसे मैंने बताया कि आपको हमारे माउंटेन soil है, माउंटेन soil क्या है कि वो प्रकृति में बहुत पुरानी मिट्टी है, ठीक है। और जो न्यू soil होती है वो न्यू soil क्या होती है कि आपको सुंदरबन डेल्टा में या फिर नदियों के द्वारा लाए हुए मैदानों में आपको न्यू soil मिलेगी, ठीक है। Chemical physical property, physical property होती है किसी भी चीज़ की बनावट, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब है किसी भी चीज़ की बनावट, ठीक है। The soil of India classified in different types, ठीक है। इसके डिफरेंट टाइप्स से देखने से पहले हम देखते हैं कि मिट्टी का निर्माण होता कैसे है, ठीक है। चलो इस डायग्राम की सहायता से हम समझने की कोशिश करते हैं कि इस मिट्टी का निर्माण होता कैसे है। तो सबसे पहले हम इस इस डायग्राम को देखते हैं कि ये what is this diagrams, ठीक है। देखो अब मिट्टी का निर्माण कैसे होता है। भूमि के अंदर सबसे पहले जो मिट्टी होती है, सबसे पहले होती है हमारी टॉप लेयर। टॉप लेयर पे होती है हमारी बहुत ही बारीक मिट्टी होती है, ये अपर लेयर होती है, बहुत ही थिन लेयर होती है, थिकनेस होती है। फिर इसके अंदर सब soil होती है। सब soil का मतलब है कि यहाँ पे आपको पानी मिलता है, ठीक है, आप यहाँ से पानी निकाल सकते हैं। इसके अंदर से आपको जब आप, आपने देखा होगा कि जब आपके घर में बोरिंग वगैरह होता है या समरसेबल लगता है तो पानी के कारण यहाँ पे क्या चीज़ निकलती है, यहाँ पे रेतीली ज़मीन निकलती है, जैसे सैंड निकलती है, सिल्ट क्ले का मतलब है चिकनी मिट्टी निकलती है, और छोटे-छोटे रॉक्स भी निकलते हैं, छोटे-छोटे पत्थर के टुकड़े भी निकलते हैं धरती में से। तो ये क्या होगी, ये सेकंड लेयर होगी इसकी, ठीक है। ये soil प्रोफाइल है या सो स्ट्रक्चर है जिस तरह से हमारा ये बना हुआ है। फिर सब स्टेटम द वेदर पेरेंट्स रॉक मटेरियल, ठीक है। और इसके कारण क्या होता है, जब ऊपर से बारिश होती है और उसके कारण यहाँ पर ये एरिया बनता है, ठीक है। और सोयल के अंदर से भी जिस तरह से चाय छन्नी में छानते हैं, इसी प्रकार से जब ऊपर से वर्षा का पानी आता है, ठीक है, जब ऊपर से वर्षा का पानी नीचे की ओर आता है भूमि में, तो पानी क्या करता है, धीरे धीरे नीचे से वितरिकाओं से नीचे रिस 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 के उसके द्वारा आ जाता है, लीचिंग हो जाती है, सोयल लीचिंग हो जाती है। सोयल लीचिंग का मतलब है उसके जितने भी मिनरल्स होते हैं वे नीचे चले जाते हैं और जो मिनरल्स आते हैं वे यहीं पर आते हैं पेरेंट्स रॉक पे। पेरेंट्स रॉक होते हैं जो सबसे पुरानी भूमि की परत होती है, वो पेरेंट्स रॉक होती है। फिर यह है अनवेदर्ड पेरेंट्स रॉक, और ये बहुत ही हार्ड सरफेस होता है भूमि का, जहाँ पर हमें कुछ नहीं निकलता, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा कठोर चट्टानी नीचे होती है, ठीक है। इस प्रकार से हमारी क्या है, ये it is a soil profile, ये क्या है हमारा सोयल प्रोफाइल है। चलो आ जाते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे, the alluvial soil. Alluvial soil के बारे में आप सभी लोग जानते ही हो। एलुवियल सोयल हमारे पंजाब, ठीक है, राजस्थान और इन भागों में मिलती है। These have been the deposit for the three important Himalaya river system. और ये किन किन नदियों के द्वारा बनाई जाती है? इंडस के द्वारा, यानी कि सिंधु के नदी के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है, गंगा के द्वारा बनाई जाती है और ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है। इंडस अंग्रेजों से सिंधु नदी नहीं बोला जाता था, इंडू बोला जाता था, इसलिए इसको इंडस रिवर बोलते हैं, ठीक है ना भाई, ठीक है। This soil also extended Rajasthan, Gujarat through the a narrow corridor. और ये जो सोयल है ये राजस्थान के गुजरात में एक नैरो कॉरिडोर में है। Alluvial soil is found is the eastern coast plain, ठीक है, और ये पूर्वी घाट पर मिलती है, ठीक है, यानी कि पूर्वी घाट, यानी कि यहाँ पे महानदी है, महानदी है यहाँ पे, ठीक है, और यहीं पर पूर्वी घाट पर इतने एरिए में ये आपको मिलेगी एलुवियल सोयल। और कहाँ मिलेगी आपको? उत्तर भारत के मैदानी भागों में मिलेगी। Clear. Alluvial soil is also found the eastern coast plains, the particularly in the delta of Mahanadi. Mahanadi के डेल्टा में मिलेगी, गोदावरी के डेल्टा में मिलेगी। और डेल्टा मैंने बताया है आपको, डेल्टा क्या होता है, एक त्रिभुजाकार आकृति होती है। जब मिट्टी के द्वारा अवसादों को लाया जाता है ऊपर से, तो कुछ नदी इधर से चली जाती है, कुछ इधर से चली जाती है, और जो ये बीच का भाग बचता है इसको डेल्टा बोलते हैं। और यहीं पर इसके किनारे पर पेड़ वगैरह हो जाते हैं। और फिर ये यहाँ से क्या होता है, इसका समुद्र से यहाँ मिलन होता है नदी का, नदी का जहाँ समुद्र से मिलन होता है, फिर यहीं पर मैंग्रोव ट्री हो जाते हैं आपके, ठीक है। ये आगे हम आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे। Alluvial soil is found in the eastern coast plains, the deltas, the Mahanadi के डेल्टा में मिलेगी, गोदावरी के डेल्टा में मिलेगी और कृष्णा कावेरी के डेल्टा पे मिलेगी।
The alluvial soil is a consist of various proportions of sand, silt and clay. Alluvial soil अलग अलग प्रकार की प्रपोर्शन सैंड और सोयल में बनी होती है। As a we move island towards the river valley, और ये नदियों की घाटियों में पाई जाती है। Soil particles appear the some biggers the some biggers upper the reach valley near the palace the break slopes, ठीक है, और ऊपर से ढल पहाड़ी ढलान के कारण ये गिरती है, ठीक है। और इसके अंदर अलग अलग प्रकार के, अब इनको बोलते हैं द्वार, ठीक है, द्वार बोलते हैं, जैसे हरिद्वार, ठीक है। तराई, तराई क्या होती है? जब पहाड़ों से, जब शिवालिक की श्रेणियों से नीचे पानी गिरता है और यहाँ पे भाबर का जो क्षेत्र होता है, छोटी छोटी वितरिकाएँ यहाँ से निकलनी शुरू हो जाती हैं इन पत्थरों के बीच में से, इसको तराई का भाग कहते हैं। और ये एक दलदली भूमि होती है, ठीक है। Apart of the size their grants grains component soil are the also describe the on the basis of age, और सोयल इसकी एज के अनुसार इसको डिस्क्राइब कहते हैं। The according the age alluvial soil the can be classified as a old alluvial soil को हम बोलते हैं क्या, पुरानी मिट्टी के द्वारा बनाए हुए मैदान को बोलते हैं बांगर, ठीक है। और नई मिट्टी के द्वारा बनाए हुए मैदान को बोलते हैं न्यू एलुवियल सोयल को बोलते हैं हम खादर, ठीक है, जिसमें हम रहते हैं अपने उत्तर प्रदेश में। The Bangar soil has higher concentration, ठीक है, Bangar soil higher concentration of the kankar nodule than the khadar, ठीक है। और क्या होता है, बांगर सोयल में सबसे ज़्यादा आपको कंकर, कंकर की छोटी छोटी यानी कि छोटे छोटे कंकड़ पत्थर मिलेंगे इस, इस प्रकार के, ठीक है, ये खादर में। It has the more fine particles and more, more fertile than the Bangar, ठीक है। और खादर में क्या है, खादर में आपको कंकड़ नहीं मिलेंगे, और जो खादर है वो क्या है, वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ है बांगर की अपेक्षा। The alluvial soil as the whole very fertile, और क्या है, दोमट मिट्टी, ठीक है, दोमट मिट्टी आपकी क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा फर्टाइल है, उसके अंदर अलग-अलग प्रकार की आप उसमें कृषि कर सकते हैं, अलग-अलग प्रकार की आप खेती कर सकते हैं, ठीक है। Most of the soil the contain the adequate proportions in the potash, ठीक है, इसके अंदर पोटास होता है, फास्फोर, फास्फोरस एसिड होता है, ठीक है, लाइम होता है, गंधक होता है। The ideal of the growth of sugar cane, और ये क्या करते हैं, ये पोषक तत्व, पोषक तत्व क्या होते हैं, न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिशन जिस प्रकार से हमारे खाने में क्या होने चाहिए, पोषक तत्व होने चाहिए। जैसे कि पोषक तत्व लाइक हमारे खाने में होने चाहिए पोषक तत्व, जैसे कि जैसे आपको विटामिन चाहिए, प्रोटीन चाहिए, इसी प्रकार से पौधों को भी उभरने के लिए क्या चाहिए, फास्फोरिक एसिड चाहिए, पोटाश चाहिए, ठीक है, नाइट्रोजन चाहिए, या फिर उसको अलग अलग प्रकार के फर्टिलाइज़र चाहिए, ठीक है। और शुगर केन हो सकता है इसके अंदर, पैडी हो सकता है, या पैडी ग्रेन्स हो सकते हैं, या फिर आपके वीट हो सकता है, गेहूँ हो, गेहूँ, ठीक है, एंड अदर पल्सेस क्रॉप्स। और पल्सेस क्रॉप्स के लिए आपको सबसे ज़्यादा आयरन चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से क्या है कि आप अलग अलग प्रकार की खेती कर सकते हैं, ठीक है। Due to the its the high fertile, और ये बहुत ही ज़्यादा हाई फर्टाइल है, फर्टिलिटी होती है यहाँ की। यहाँ पे अलग अलग प्रकार की कृषि की जाती है। Region of alluvial soil are the intensive cultivated and the dense polluted soil in the dry areas are the most alka alkalines, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, अल्कलाइनिटी की कमी होती है, अम्लीयता नहीं होती यहाँ की भूमि में। And can be productive the proper treatment and the irrigations. और यहाँ पर प्रॉपर ट्रीटमेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर प्रॉपर ट्रीटमेंट क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग प्रकार की नदियाँ पाई जाती हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम प्रॉपर इरिगेशन कर सकते हैं, ठीक है। Thanks for watching. The we will discuss next part, the black soil and red soil and yellow soil, ठीक है। If you like this lectures you can subscribe my channel and you can like this and you can comment also. Thanks you very much.